बच्चों, आज के इस संस्कृत के वीडियो में सभी का स्वागत है। कक्षा आठ की संस्कृत की पुस्तक रुचिरा तृतीय भाग का आज हम लोग पंद्रहवां पाठ पंचदशः पाठः प्रहेलिकाः के बारे में पढ़ेंगे। प्रहेलिकाः का अर्थ होता है पहेलियाँ। पहेलियाँ मनोरंजन का एक प्राचीन विधा यानी तरीका है। ये लगभग संसार की सभी भाषाओं में उपलब्ध है। संस्कृत के कवियों ने इस परंपरा को अत्यंत समृद्ध किया है। पहेलियाँ हमें आनंद देने के साथ साथ हमारी मानसिक व बौद्धिक प्रक्रिया को तीव्र बनाती हैं। इस पाठ में संस्कृत प्रहेलिका पहेली बूझने की परंपरा के कुछ रोचक उदाहरण प्रस्तुत किए गए हैं। तो पाठ का जो है यहाँ पर हम लोग अब अर्थ समझेंगे, जिसमें कि पहला श्लोक है, कस्तूरी जायते कस्मात् को हंति करिणाम कुलम किम कुर्यात् कातरो युद्धे मृगात सिंहः पलायते। यहाँ पर जायते का अर्थ है उत्पन्न होता है। जायते, जायते का अर्थ है उत्पन्न होता है। जायते का अर्थ उत्पन्न होता है। हंति मतलब मारता है या मारती है। हंति मारता है या मारती है। कस्तूरी जायते कस्मात्, कस्तूरी किससे उत्पन्न होती है? कस्मात् मतलब किससे। और को हंति करिणाम कुलम, और हाथियों के, करिणाम कहते हैं हाथियों के, हाथियों के समूह को, करिणाम हाथियों के, कुलम यानी कि झुंड को, कुलम का अर्थ है झुंड, कुलम का अर्थ है झुंड, समूह को। कुर्यात मतलब करे, और कातरह मतलब कमज़ोर, कातरह का अर्थ है कमज़ोर, कातरह का अर्थ है कमज़ोर। और पलायते मतलब भाग जाता है, पलायते भाग जाता है। तो को हंति करुण करिणाम कुलम कस्तूरी जायते कस्मात्। कस्तूरी एक सुगंध होती है जो किस यहाँ पे पूछा गया है कस्तूरी जायते कस्मात्, जायते मतलब उत्पन्न होती है, कस्मात् मतलब किससे। को हंति करिणाम कुलम, ये सभी प्रश्न पूछे जा रहे हैं, इसका उत्तर खोजना है। को हंति करिणाम कुलम, हाथियों के, करिणाम कुलम मतलब हाथियों के झुंड को, हाथियों के समूह को, को हंति कौन मारता है। और किम कुर्यात कातरो युद्धे, कायर युद्ध में क्या करता है। मृगात सिंह पलायते, तो यहाँ पर कस्तूरी किससे उत्पन्न होती है, ये जो है, और कौन हाथियों के समूह को मार देता है, और कमज़ोर व्यक्ति युद्ध में क्या करे, भाग जाए, क्या क्या करे। तो यहाँ पर इसका उत्तर इसी श्लोक में दिया है, मृगात सिंह पलायते। मृगात मतलब शेर, हिरन से, सिंह मतलब शेर, और पलायते मतलब भाग जाना। तो यहाँ पर इसका पहले का उत्तर कस्तूरी जाते कस्मात, कस्तूरी किससे उत्पन्न होती है, तो सभी का उत्तर चौथे लाइन में लिखा हुआ है, चौथी पंक्ति में। कस्तूरी जायते कस्मात, कस्तूरी सुगंध जो है वो हिरन से उत्पन्न होती है। और को हंति करिणाम कुलम, हाथियों के समूह को कौन मार देता है, सिंह, सिंह। और पलायते, यहाँ पे किम कुर्यात कातरो युद्ध, कायर को युद्ध में क्या करना चाहिए, भाग जाना चाहिए। पलायते यानी कि पलायन कर जाना चाहिए, भाग जाना चाहिए। तो इस तरह से ये तीन श्लोक में प्रश्न पूछे गए हैं और चौथे तीन पंक्तियों में प्रश्न प्रश्न पूछे गए हैं और चौथी पंक्ति में उन सभी का उत्तर दिया हुआ है। अब यहाँ पर जो दूसरा श्लोक है, सीमंतिनिषु का शांता राजा को अभूत गुणोत्तमः विद्वद्भिः का सदा वन्द्या अत्रैवोक्तम न बुध्यते। यहीं पर कहा गया है अत्रैवोक्तम, यहीं पर कहा गया है न बुध्यते, लेकिन दिखाई नहीं दे रहा है। बुध्यते यानी कि बोधित नहीं हो रहा है, तो यह जो है पता नहीं चल रहा है और लिखा उत्तर यहीं पर है। तो सीमंतिनिषु का शांता, नारियों में कौन सबसे शांत है, शांत स्वभाव वाली है? और राजा को अभूत गुणोत्तमा, गुणों में उत्तम राजा कौन हुआ? विद्वद्भि का सदा वंद्या, और विद्वानों में कौन हमेशा वंदनीय है, यानी कि विद्वानों के द्वारा कौन हमेशा वंदना करने योग्य है। तो यहीं पर कहा गया है उत्तर, लेकिन ये पता नहीं चलता है। तो यहाँ पे सीमंतिनिषु का शांता, इस पंक्ति का पहला वर्ण और अंतिम वर्ण मिला देने से यहाँ पर इसका उत्तर मिल जाता है सीता। तो यहाँ पे नारियों में कौन शांत स्वभाव वाली है? सीता। कौन सा राजा गुणों में उत्तम हुआ? राम। यहाँ पे दूसरी पंक्ति में रा और अंत में मह आया है, रामः। और तीसरी पंक्ति है विद्वद्भि का सदा वंद्या, तो विद्वद्भि का वी और अंतिम उस पंक्ति का द्या विद्या। तो विद्वानों में कौन हमेशा वंदना करने योग्य है? विद्या। तो यही कही गई यह बात है, फिर भी मनुष्यों के द्वारा नहीं जानी जा रही है, अर्थात पता नहीं चल रहा है। तो यहाँ पर ये पता चलता है कि पहला और अंतिम जो वर्ण मिला देने से इसका उत्तर मिल जाता है। अत्रैवोक्तम न बुध्यते, तो इसका खोजने का तरीका यही है। और अब है यहाँ पे ग, कम संजघान कृष्ण। सीमंतिनिषु का अर्थ है नारियों में। सीमंतिनिषु, सीमंतिनिषु नारियों में, और बुध्यते मतलब जाना जाता है। यहाँ पर बुध्यते जाना जाता है। विद्वद्भि का अर्थ है विद्वानों में। और अब यहाँ पे अगला जो पहेली है, अगली पहेली यहाँ पे कही गई है कि कम संजघान कृष्णा का शीतल वाहिनी गंगा के दार पोषण रताह और कम बलवंतम न बाधते शीतम। अब यहाँ पर ये कहा गया है कि कम संजघाना कृष्णा, कम मतलब कौन, किसे। यहाँ पे कम का अर्थ है किसे, संजघाना मतलब मारा, संजघाना संजघाना मतलब मारा। किसे कृष्ण ने मारा? कम संजघाना कृष्ण, कृष्ण ने किसे मारा? और का मतलब कौन है? शीतल वाहिनी गंगा। शीतल वाहिनी यानी ठंडी धारा वाली। शीतल वाहिनी का अर्थ है ठंडी धारा वाली आ, कौन है? और के दार पोषण रता, दार पोषण रता का अर्थ है पत्नी के पोषण में लीन, वे कौन है? और कम बलवंतम न बाधते शीतम, कम मतलब किस बलवंतम यानी बलवान को, शीतम यानी ठंड, न बाधते कष्ट नहीं देता है। तो यहाँ पर इसका उत्तर खोजने के लिए इसमें सबसे पहले देखना है कि पहला जो पद है कम, पहली पंक्ति में यहाँ पे प्रश्न पूछा गया है कृष्ण ने किसे मारा, तो कन और दूसरा पद जो है सन जघाना का स, दोनों को मिला दें कंग और स को तो कंस बन जाता है। तो यहाँ पे इसका, इस पहेली का उत्तर यही है कंस। कृष्ण ने किसे मारा? तो कंस को, कंस को। और इसी तरह से दूसरी पंक्ति में पहला पद का और दूसरे पद का पहला वर्ण शी, काशी। तो काशी जो है वो ठंडी धारा वाली जगह कौन सी है? वो है काशी। और पत्नी सहित बच्चों के पालन पोषण में कौन लगे होते हैं? दार पोषण रता। तो यहाँ पे के और दूसरे पद का दार लेना है केदार। तो केदार जो है वो किसान, खेती के काम में संलग्न किसान। और किस बलवान को ठंड नहीं कष्ट देती है? तो कंबल वाले व्यक्ति को कंग और बल, दूसरे पद का बल लेना है और पहले पद का कंग, तो कंबल हो जाएगा। तो कंबल वाले व्यक्ति को ठंड नहीं सताती है। तो इस तरह से इसका उत्तर इसमें खोजा जा सकता है। तो यहाँ पे केदार पोषण रता का अर्थ है खेती के काम में संलग्न। और अब यहाँ पे हम लोग पढ़ेंगे चौथा, वृक्ष वृक्षाग्रवासी न च पक्षी राजा, त्रिनेत्रधारी न च शूलपाणि, त्वगवस्त्रधारी न च सिद्धयोगी, जलम च बिभ्रन घंटो न मेघः, घटो न मेघः। बिभ्रन, यहाँ पे जो शब्द आया है उसमें है वृक्षाग्रवासी। वृक्षाग्रवासी का मतलब है पेड़ पे सबसे ऊपर रहने वाला। वासी मतलब रहने वाला और वृक्ष, वृक्षाग्र का अर्थ है पेड़ के सबसे ऊपर। तो पेड़ के सबसे ऊपर रहने वाला न च पक्षी राजा, और लेकिन वह पक्षी राज नहीं है। पक्षियों का राजा गरुड़ वो नहीं है। वृक्षाग्रवासी सबसे ऊपर रहता है लेकिन वो पक्षी राज नहीं है। त्रिनेत्रधारी न च शूलपाणि, तीन आँखों वाला है लेकिन शूलपाणि जिनके हाथ में त्रिशूल है अर्थात शंकर। तो जिनके हाथ में त्रिशूल है अर्थात शंकर, वो जो है त्रिनेत्रधारी है पर शंकर नहीं है। त्वग वस्त्रधारी न च सिद्ध योगी, और त्वचा अर्थात छाल वस्त्रधारी कपड़ों वाला है, सिद्ध योगी तपस्वी जो है वो नहीं है। सिद्ध योगी न च सिद्ध योगी, छाल वाला कपड़ा पहना है लेकिन वो सिद्ध योगी अर्थात तपस्वी नहीं है। जलम च बिभ्रन, जल को धारण करता हुआ, जल को धारण करता है लेकिन वो घटो न मेघा, न घड़ा है न मेघा मतलब बादल है, दोनों में ही पानी होता है तो न वो घड़ा है और न ही वो बादल है। और अब यहाँ पर इसमें जो है इसको समझने के लिए वृक्षाग्रवासी न च पक्षी राजा, इसका जो है पहेली का उत्तर है नारियल, नारिकेलम। तो इसका उत्तर है नारिकेलम अर्थात नारियल। जैसा कि उसमें तीन आँख बनी होती है काले तीन, और उसी तरह से वो जटाधारी होता है, छाल वस्त्र को धारण करता है और वो पेड़ पे सबसे ऊपर रहता है और न वो गरुड़ है और न ही शिव है और न ही कोई सिद्ध योगी है, वह है नारियल। नारिकेल बोलते हैं नारियल को। और अब यहाँ पर वृक्ष के ऊपर रहने वाला है फिर भी पक्षियों का राजा गरुड़ नहीं है। तीन आँखों वाला है तो भी हाथ में त्रिशूलधारी शिव नहीं है। छाल रूपी वस्त्र को धारण करने वाला है फिर भी तपस्वी साधक नहीं है और जल को धारण करता है तो भी न घड़ा है और न ही बादल है, अर्थात यह नारियल है।
अब है यहाँ पे पांचवा दिया हुआ है, भोजनान्ते च किम पेयम। भोजन के अंत में क्या पीना चाहिए? जयंतः कस्य वै सुतः। जयंत जो है वो निश्चित रूप से जयंत किसका पुत्र है? कथम विष्णु पदम प्रोक्तम। भगवान विष्णु का स्थान स्वर्ग मोक्ष कैसा कहा गया है? विष्णु पदम यानी कि मोक्ष कैसा कहा गया है? तक्रम शक्रस्य दुर्लभम। तो यहाँ पे पहले का उत्तर तक्रम है, अर्थात छाछ। दूसरे का उत्तर है शक्र शक्रस्य। तो यहाँ पे इंद्र, शक्रस्य का अर्थ है इंद्र का, और दुर्लभम का अर्थ है जो दुर्लभ कठिनाई से प्राप्त होने योग्य। तो कथम विष्णु पदम प्रोक्तम। तो विष्णु, भगवान विष्णु का स्थान स्वर्ण, स्वर्ग मोक्ष कैसा कहा गया है? तो दुर्लभम, दुर्लभ कहा गया है, कठिनाई से प्राप्त होने वाला कहा गया है। तो भोजनान्ते च किम पेयम, भोजन के अंत में क्या पीना चाहिए? छाछ पीना चाहिए। तक्रम तक्रम का अर्थ होता है छाछ। तक्रम का अर्थ होता है छाछ। और प्रोक्तम का अर्थ है कहा गया है। प्रोक्तम का अर्थ है कहा गया है। और शक्र से मतलब इंद्र का। और सुतः मतलब पुत्र। सुतः कहते हैं पुत्र को। तो भोजन के अंत में क्या पीना चाहिए? छाछ पीना चाहिए। जयंतः कस्य वै सुतः। और यहाँ पर निश्चित रूप से जयंत किसका पुत्र है? इंद्र का। और कथम विष्णु पदम प्रोक्तम। भगवान विष्णु का स्थान स्वर्ग मोक्ष कैसा कहा गया है? दुर्लभम। तो इस तरह से चौथी पंक्ति में इसका उत्तर दिया हुआ है तक्रम, शक्रस्य और दुर्लभम। और यहाँ पर पहेलियों के उत्तर खोजने के लिए संकेत दिया गया है। जैसे पहली पहेली जो है, प्रथमा प्रहेलिका अंतिमे चरणे क्रमशः त्रयाणां प्रश्नानां त्रिभिः पदैः उत्तरं दत्तम। द्वितीया प्रहेलिकाः प्रथम द्वितीय तृतीय चरणेषु प्रथमस्य वर्णस्य अंतिम वर्णेन संयोगात् उत्तरं प्राप्यते। और तृतीया प्रहेलिका प्रत्येकं चरणे प्रथम द्वितीयोः द्वितीययोः प्रथम त्रयाणां वा वर्णानां संयोगात् तस्मिन् चरणे प्रस्तुतस्य प्रश्नस्य उत्तरं प्राप्यते। और चतुर्थ प्रहेलिकाः उत्तरं नारिकेलफलम्। और पंचम प्रहेलिकाः उत्तरं प्रथम प्रहेलिकावत्, यानी कि तीसरी पंक्ति में इसका उत्तर है। तो पहली पहेली जो है वो अंतिम चरण के तीनों पदों में पहेली के तीनों प्रश्नों के उत्तर दिए हुए हैं। और दूसरी पहेली में पहले, दूसरे और तीसरे चरणों के प्रथम और अंतिम वर्ण के मेल से बने शब्द ही उत्तर हैं। और तीसरी पहेली में प्रत्येक चरण के प्रथम दो या प्रथम तीन वर्णों को मिलाने से उस पहेली का उत्तर मिल जाता है। तो तीसरी पहेली में ध्यान देना है कि प्रत्येक चरण के प्रथम दो या तीन वर्णों को मिलाने से उस पहेली का उत्तर मिल जाता है। और चौथी पहेली है कि अंतिम चरण के तीनों पद शब्द ही पहेली में दिए गए प्रश्नों के उत्तर हैं। तो इसमें जो है, जिस तरह से पहली पहेली में अंतिम पंक्ति जो है वो उसमें उत्तर दिया हुआ है, वैसे ही चौथी अंतिम पहेली में भी अंतिम चरण के तीनों शब्द ही उसका उत्तर है। तो आज हम लोगों ने संस्कृत में कुछ पहेलियों के बारे में जाना और किस तरह से इसका उत्तर खोजते हैं ये भी हम लोगों ने देखा। तो आज इस पाठ के माध्यम से मनोरंजन की एक जो प्राचीन मनोरंजन का तरीका है उसके बारे में हम लोगों ने जाना। तो इसी के साथ आज का वीडियो ये यहीं समाप्त करते हैं। धन्यवाद।